नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
हिंदी सिनेमा की पहली फीमेल सुपरस्टार श्रीदेवी को गुजरे आज छह साल बीत चुके हैं। बड़ी बड़ी आंखें, खूबसूरत चेहरा और आवाज में खनक रखने वाली श्रीदेवी ने अपने अभिनय से मेल डोमिनेटेड इंडस्ट्री की काया पलट दी। महज चार साल की उम्र में एक्टिंग से जुड़ी श्रीदेवी ने अपनी जिंदगी के पचास साल सिनेमा को दिए और Padmashri, national award, Filmfare lifetime achievement समेत कई सम्मान अपने नाम कर लिए। 24 फरवरी 2018 को जब दुबई से अचानक खबर आई कि श्रीदेवी नहीं रही तो कोई यकीन ही नहीं कर सका। फिल्मी दुनिया की चांदनी और हवा हवाई का एक लम्हे में गुजर जाना लाखों चाहने वालों के लिए सदमा था। यही वजह थी कि जब सफेद फूलों से ढककर श्रीदेवी की अंतिम यात्रा निकाली गई तो पूरा शहर उनके साथ-साथ चल रहा था और ये बन गया भारत का चौथा सबसे बड़ा अंतिम संस्कार। अंतिम संस्कार से पहले श्रीदेवी को सुहागन की तरह सजाया गया और उनके मुंह में सोने का टुकड़ा रखा गया था। श्रीदेवी और अमिताभ बच्चन स्टारर फिल्म खुदा गवाह की शूटिंग अफगानिस्तान में कई हिस्सों में हुई थी। उस समय अफगानिस्तान में जंग के माहौल बने हुए थे, हर तरफ गोलीबारी हो रही थी और मिसाइल का इस्तेमाल होना भी आम था। खौफ में लोगों ने घरों से निकलना तक बंद कर दिया था। सोवियत संघ ने अफगानिस्तान से कब्जा हटाते हुए देश की जिम्मेदारी नजीबुल्लाह को दी, जो राष्ट्रपति बने। नजीबुल्लाह भारतीय फिल्मों के बड़े प्रशंसक थे। ऐसे में जब अमिताभ श्रीदेवी की फिल्म शूट करने के लिए उनसे परमिशन ली गई तो वो तुरंत मान गए। उन्हें शूटिंग परमिशन तो मिल गई, लेकिन माहौल बेहद खराब था। जब अमिताभ बच्चन और श्रीदेवी शूटिंग के लिए अफगानिस्तान के बुजकशी की मजार शरीफ पहुंचे तो पूर्व राष्ट्रपति नजीबुल्लाह अहमदजई ने अफगानिस्तान की आधी सेना सिर्फ दोनों की सिक्योरिटी में लगाई थी। फिल्म की शूटिंग देखने के लिए अफगानिस्तान के लोगों की भीड़ जमा हुआ करती थी। कई बार तो ऐसा भी होता था जब श्रीदेवी को देखने के लिए अफगानिस्तान में गोलियां चलनी बंद हो जाती थी और वहां के लोकल लोग बेखौफ शूटिंग देखने घरों से निकल पड़ते थे। शूटिंग खत्म होती थी और गोलीबारी फिर से शुरू हो जाती थी।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।